नमस्कर दोस्तों आज की रेट में अपन बात करेंगे हिंदुस्तान कंट्रक्शन शेयर की दोस्तों आज की रेट के अगर बात की जाए तो छोटी-मूटी गिरावट अपी फिलाल देखने को मिल रही है लगाता स्टॉक दोस्तों भी गिरावट में है 30K लेवल से बड़ी तेजी के बाद तो अभी आगे की क्या है यहाँ पर अणिती होनी चीह उसको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे आपने देखा होगा स्टॉक ने जब 24-50 के लेवल से लगातार तेजी दिखाई उसके बाद 30 के लेवल से सेलिंग प्रेशर देखने को मिला लेकिन जब स्टॉ दूसतो ऊपर की और इस रिसेंट हई को ब्रेक आउट नहीं कर पाया जैसे कि इससे पहले छोटा मटा सेलिंग प्रेशर ब्रेक आउट बांस ब्रेक आउट के साथ ब्रेक आउट हो रहा था तो उसके बाद दूस्तो अभी यहाँ से चलियर कट डाउन ट्रेंड का सिगनल दे दिया है और गिरावत स्टॉक यहां से दिखा सकता है तो यह जो लेवल है तो एक मेजर रजिस्टेंस का काम करेगा अभी 30 का लेवल जहां पर स्टॉक ने दो बार रिजेक्शन लिया है तो बड़ी तीजे के लिए स्टॉक को 30 के ऊपर ब्रेक आउट देना इंपॉर्ट स्टॉक ब्रेकडाउन दे सकता है तो अभी फिलाल फ्रेज बाइंग अगर आप करना चाहते है तो वेट करना है अगर आपने ऊपर के लेवल पर खरीदारी कर ली है फोल करने के लिए तैयार है तो यह सबसे आखरी सपोर्ट लेवल रहेगा जहां से स्टॉक ने इससे पह 50 तक का भी फॉल देखने को मिल सकता है हाला कि जहां पर ट्रेट कर रहा है यह भी इसका सपोर्ट लेवल है इसी लेवल से अगर स्टॉक बाइंग बाइंग करके at least 30 के ऊपर भी अगर स्टॉक ब्रेकाउट दे गया तो फिर आपको 40 से लेकर 44 तक के लेवल देखने को मिले तो यहां पर शॉट टम में अभी गिरावट के संभाना बनी हुई है लेकिन अल्ल टाइम चाट पर अगर नजर डाली जाए दोस्तों तो उसके एकॉर्डिंग यहां से स्टॉक अगेन दुस्तों अपसाइट दिखा सकता है अपसाइट पुटेंशियल बागी है अगर अल 24 तकी लेवल हिंदुस्तन कंट्रक्शन शेर दिखा सकताइट